कोरुना वाइरस संक्रमन के खत्रे से बचने के लिए सबसे कारगर, हपियार, मासक और सोशल डिस्टनसिंग है कोरुना वाइरस की दूसरी लहर ने देश में हाहाकार मचा रखा है संक्रमन के बेच मास्को लेकर भी लोग गंभीर नहीं है वाइरस से बचाओ के लिए मास्क को हमारी आदत बनाना होगा कैसा मास्क आपको कोरोना वाइरस से बचाएगा इसके लिए सरकार ने दिशा निर्देश जारी किये है सरकार ने अपने दिशा निर्देशों में कहा है कि दूसरी लहर में संक्रमन से बचने के लिए डबल मास्क का प्रयोग करें सरकार ने डबल मास्किन के लिए कुछ दिशा निर्देश चारी किये हैं डबल मास्क में सर्जिकल मास्क और डबल या ट्रिपल लेयर वाला कपड़े का मास्क शामिल होना चाहिए नाग को मास्क से अच्छी तरह ढखकर रखना चाहिए और बीच वाले हिस्से को कसकर दबाया जाना चाहिए एक रिसर्च के मुताबिक दो मास्क को सही तहिक के से पहनने से सार्स सी ओवी टू आकार के कड़ों को चानने की प्रभाव शिल्ता लगभग दोगुनी हो जाती है इससे उन्हें पहनने वाले के नाक और मुँ तक पहुचने से रोका जा सकता है मुश्कार दश्रकों आपको बताएंगे कि किस तरह से आपको मास्क पहनना है और किस तरह से उतारना है सरकार ने जो निर्देश दिये है डबल मास्क लगाने के तो आपको बताएंगे कि उसके लिए आपको सबसे पहले एक सर्जिकल मास्क लेना है सर्जिकल मास को आपको लगाना है तो कई बार यह यहां से ढीला होता है गर यह आपको आपके चहरे के हिसाब से ढीला है तो आप इसे इस तरह फोल्ड करकर लगा सकते हैं आप इसे एक फोल्ड कीजी यहां से और अपने कानों में लगा लीजी जैसे इस तरह इस तरह लगान दर नीचे तक पूरा portion जो है वो धका हुआ आना चाहिए और आप बीच में से भी जब यहां के gap नहीं है तो आप बीच में से भी एक बार चेक किजिए तक कि आप अच्छे से सास ले पर आए तो आपका यह मास्क बिल्कुल ठीक है इसके उपर आपको बाहर निकलने के पहले अपना कौटर या कपड़े का जो भी मास्क है आप वो लगाईए इस तरह आप बाहर जाने के लिए बाप सुरक्षित है और कोरोना वायरस से आप काफी हद तक बच सकते हैं इसके बाद दूसरा तरीका है कि जब आप मास्क उतारते हैं तब कोई गल्तीगर आप कर रहे है तो वो ना करें कई लोग मास्क उतारते अई या तो इसे बीच हुए से उतार लेते हैं ताकि पता ही निपड़ती है कि वायरस हाथ पर भी लग सकता है इसलिए मास्क उतारने के पहले भी आपको हाथों को सैनेटाइज करना है उसके बाद इसे इस तरह निकालना है और आप कपड़े का मास्क इस तरह धूले डाल सकते है सर्जिकल मास्क भी आपको बस साइड से उतार कर इसे डिस्पोस कर देना है झाल झाल